वेलकम टू थार्ड पार्ट ओफ एक्सकावेशन शेफ्टी एक्सकावेशन शेफ्टी के तीसरे चैप्टर में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका योगंदर काद्यां और स्टाट करते हैं excavation safety में first part में जिकर किया था हमने soil testing का तो देखे जब तक soil testing नहीं होती है मिटी का test नहीं किया जाता है तब तक excavation start नहीं करते हैं हाला कि practically अगर मैं बात करूँ तो आप किसी भी construction company में join कर रहे हैं या कर चुके हैं या अपकाम कर रहे हैं तो यह जितनी चीज़े मैं बता रहा हूँ ना इनमें से आधी चीज़े भी वहाँ follow नहीं होने वाली है आधी भी follow नहीं होंगी इतनी बड़िया client मिल जाता है कि वह company नहीं भी करना चाहिए तो वह करवा लेते हैं उतनी अची चीज़े इसलिए वह सारी चीज़े जानना बहुत जरूरी है हमारे लिए तो भी soil mechanism के बारे में soil mechanics के बारे में मैं कुछ बताना चाहूँगा कि मिट्टी को कैसे चेक करते है हैं क्या क्या तरीके होते हैं क्या machines होती हैं जिन से हमें यह पता चलता है कि यह मिट्टी किस level की है और किस type की मिट्टी है अब unit weight की बात करते हैं unit weight of soil मिट्टी का unit weight एपरोक्स कितना होता है one cubic foot one cubic foot of soil मिट्टी एक cubic foot में मिट्टी जो है can weight from 110 pounds to 140 pounds 110 से 140 pounds weight होता है किसी भी एक cubic foot मिट्टी के अंदर एक cubic foot के अंदर जितनी मिट्टी होती है एपरोक्स ले उसका लगबग 110 pounds से 140 pounds या थोड़ा बहुत ज्यादा हो सकता है और इसके अलवा one cubic meter अगर feet की बज़ए हम बात करें one cubic meter 35.3 cubic feet में soil can weight more than 300 pounds अगर एक cubic meter मिट्टी की हम बात करें तो उसका weight 3000 pounds लगबग होता है एक temporary soil होती है temporary soil का मतलब temporary soil का मतलब ऐसी soil जो वहाँ पर पर्माइंट ले नहीं है वो उड़के इदर से उदर चरी जाती है या उसको यहां से उदर उठा के रख दिया जाता है temporary soil must be placed no closer than two feet from the surface as of the excavation measured from the nearest base of the spoil to the cut temporary soil का मतलब जहां खुदाई की जाती है वहाँ से soil को उठा के जब उपर किनारों पर रख दिया जाता है तो उसको हम temporary soil बोलते हैं और वो खुदाई के शमय हमारे जो excavation के edge होते हैं उन से कम से कम दो feet दूर इकठा किया जाता है उन से कम से कम दो feet बाहर की तरफ उस mati को इकठा किया जाता है जब तक वो उठाई नहीं जाती है, वहाँ से, अब बात करते हैं, types of soil, ये मिटी कितने type की है, कितने परकार की मिटी होती है, excavation से पहले यही चीज देखना है हमें, शिलिए हम जानना चाहते हैं, कि soil जो है, वो है कितने परकार की मिटी, जो ये मुख्य रूप से चाहर परकार की होती है, नमर एक, stable rock, नमर दो, type A soil, type B soil, type C soil, total 4 type की है, इसके बाद एक और पांचवे type का भी रहता है, उसको हम consider कर भी सकते हैं, type of soil में, वो होता है, layered soil, layered, यानि कि कई layer में जो होती है, अब हम पांच type के इसको बोल सकते हैं, stable rock, type A, type B, type C, और layered soil, अब हम बात गरते हैं कि stable rock क्या होता है, stable rock मतलब जो marvel का पथर होता है, ऐसे पथर जो stable होते हैं, वो अपने आप हिलते, डूलते, गिरते, collapse होते हैं, तूटते नहीं हैं, उसको हम stable rock बोलते हैं, जैसे अभी मैंने आपको बताया कि जो कोटा पथर हम फर्स में भी चाते हैं, marvel के फर्स हम जो लगाते हैं, ये सारे पथर stable rock के अंदर आते हैं, इन में खुदाय करते हैं, टाइम में safety के measures अलग होते हैं, अब बात करते हैं type A soil की, तो type A soil, और cohesive soil, A type की जो soil होती है, वो cohesive हो होई होती है, वो एक दूसरी में ऐसे मिली होई होती है, वो अलग-अलग नहीं होती है, with an unconfined compressive strength, ऐसी मिटी जिसको कितना भी दबाने से कम से कम, 1.5 ton per square feet या इससे ज्यादा की ताकत उसमें होती है, compressive strength का मतलब होता है, कि उसको किसी भी मिटी को जितना ज्यादा compress किया जाता है, तो कितना दबाव सेहन कर सकती है, तो type A soil उसे कहा जाता है, जो आपस में चिपकी होई होती है, और 1.5 ton, 1.5 ton square foot या इससे भी ज्यादा की compressive strength होती है, जैसे चिकनी मिटी, क्ले, क्ले लॉम, सिल्टी, ये सारी मिटीयां जो है, soil class A में आती है, अब बात करते हैं कि class B soil क्या है, class B soil में difference उसी ज्यादा है, class type B soil are cohesive soil with an unconfined compressive strength greater than 0.5 ton per square foot, but less than 1.5 ton square foot, 1.5, 1.5 ton per square foot से कम होती है, लेकिन 0.5 ton per square foot से इसकी compressive strength ज्यादा होती है, अब बात करते हैं type C soil, और ये type B soil में दोमट मिटी, और काफी चिपकी हुई बजरी type मिटी होती है, लेकिन वो बहुत जल्दी गिर्दी तूटती नहीं है, लेकिन जो चिकनी मिटी होती है, उससे थोड़ी सी कमजोर होती है, दोमट मिटी ही उसको आप मान सकते हैं, जो खेतों में पाई जाती है, टाइप C soil में आता है, टाइप C soil are cohesive soil with an unconfined compressive strength of 0.5 ton per square foot, और less, जो ज्यादा से ज्यादा 0.5 ton square foot की compressive strength की होती है, या उससे भी उसकी ताकत कम होती है, उसको class C soil में consider करते हैं, अब layered system जो है, layered soil वो होती है, जो एक ही जमीन पे कुछ एक feet के बाद या कुछ meter के बाद layer बदलती रहती हैं, अलग-अलग layer होती हैं जहां पे, उससे हम layered soil बोलते हैं, अब बात करते हैं कि soil की testing कैसे होती है, इसका evaluation कैसे होता है, तो इसका evaluation मुखेर 2-3 प्रकार से करते हैं, soil test equipment होता है, penetrometer, penetrometer मतलब दबा के check करने वाले एक ऐसा meter होता है, उसमें spring लगा होता है, और जो आपने chipping या breaker ऐसा देखा होगा, वो हाथ में ऐसे पकड़ के चलता है, तो पथर उथर तोड़ता है, कुछ इस परकार से वो काम करता है, उसमें एक लंबी नीचे road होती है, जिस पर spring लगा होता है, तो उसको जमीन पर रख के दबाते हैं, एक pressure पर, तो उसके ओपर जो meter लगा होता है, वो meter में बता देता है, कितने kilogram per square centimeter, या कितने ton per square feet, इसका दबाव ये सेहन करेगा, kilogram per square centimeter में ही इसको check करते हैं, नॉर्मली, इसके बाद, एक आता है, share torven, share torven, एक और machine होती है, वो छोटा सा होता है, online भी कोई भी उसको मंगा सकता है, वो छोटा सा एक, दो-तिन, उसमें अलग-अलग parts होते हैं, equipment में, उसका क्या होता है, अलग-अलग उसको assemble करके, और जमीन के एक छोटे सी sample पर, पूरी मीटी पर रखने हैं, एक छोटा सा sample ले मीटर लगा होता है, जिस पे एक swing होती है, अपने घड़े की तरह, तो आप उसको गुमाएंगे, तो जहां पर जाके वो मीटी को, उसको मीटी में थोड़ा सा अंदर तक दबाया जाता है, उसमें लिखा रहता है, उसके जो instruction होतीन में लिखा रहता है, इतने mm ही उसको जम वहाँ पर strength खतम हो गया, तो उसको ऐसे खुलने तक वो सुई जितना भी घूमती है, जहां पर जाके वो रुपती है, वही उसका strength होता है, और ये उसका ton per square feet में मापते हैं, या तो kilogram per square centimeter में उसको हम माप लेते हैं, इसके बाद तीसरा तरीका एक होता है, thumb penetration soil test, ये देशी जुगाड तरीका है, इसमें क्या करते हैं, मिटी का कोई भी एक sample लेके आते हैं, ऐसे हाथ में, मुठी भर के पूरा, उसमें अंगुठा रखे दबाने कोशिश करते हैं, the thumb penetration procedure involved and attempt to press the thumb firmly into the soil, अगर आप अंगुठे से, उस sample में ऐसे अंगुठे से गर दबाते हैं, तो नहीं दब रहा, अंगुठा जा ही नहीं रहा, या बहुत मुष्किल से थोड़ा सा अंदर जाता है, तो वो होती है, type A soil, ठीक है, द्यान से, मैं आपको देशी तरीका बता रहा हूँ, और यही तरीका इस्तिमाल करते हैं, वो machine machine नहीं रखते हैं, वाई, अपने इदर बह type B soil में consider करेंगे, इसके अलावा अंगुठा पूरा का पूरा अगर उसके अंदर ऐसे घुच जाता है, उसके अंदर ऐसे एंटर कर जाता है, उस सेंपल में, उस मीटी के, उस soil के अंदर, तो उसको class, मलब type C soil में consider करते हैं, तो यह तरीका होता है, thumb penetration soil test, इसके अलावा एक कानी के अवियव ज्यादा ही है, तो ऐसे में उस मीटी का क्या करते हैं, कि उस मीटी को ऐसे हाथ में लेके, जैसे सादियों में लड़ू बनाते हुए देखाई होगा, तो ऐसे ही उसको ऐसे दवा दवा के, और जितनी चोड़ी हमारी हथेली होती है, उतना ही उसको लंबा लगबग उसको 4-5 इंच लगबग उसको लंबा कर लेते हैं और उसको ऐसे लंबा बना के उसका रोल सा जैसे हम लोग वो खाने के भी रोल होते हैं तो ऐसे उसको रोल की तरह ऐसे लंबा बना लेते हैं फिर उसको एक कॉर्नर से ऐसे पकड़ के देखते हैं, अगर A corner पर ऐसे पकड़ने के बावजूद, वो बीच में से तूट के गिर जाता है, तो वो मिटी फिर कमजोर है, उसकी strength कम है, अगर वो नहीं तूटता है, तो वो मिटी strong है, और उसको class A और B में उसकी strength के according, type A और B में consider करेंगे, तूट के अ करेंगे, घए तूट तूटता है, तूटता है ?